Hello everyone, welcome to exam orbit classes. Friends, आज का टॉपिक है सौर मंडल। सौर मंडल से जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बन सकते हैं और फैक्ट जानने के बाद हम डिस्कस करेंगे सारे क्वेश्चंस। आप सभी अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए देखते हैं सबसे पहले हम सौर मंडल के बारे में। फ्रेंड्स, सौर मंडल क्या है? जैसा कि आप देख रहे हैं, सौर मंडल यानी कि solar system. Solar system में कुल आठ ग्रह हैं और एक है सूर्य। सूर्य हमारे सौर मंडल के केंद्र में स्थित है तथा ये सौर मंडल का सबसे बड़ा तारा भी है। सभी ग्रह निरंतर सूर्य की परिक्रमा लगाते हैं। तो फ्रेंड्स, निरंतर सूर्य की परिक्रमा लगाते हैं। सौर मंडल में कितने ग्रह हैं? कुल आठ ग्रह हैं। फ्रेंड्स, अभी हम देखेंगे कि सभी आठ ग्रहों को आंतरिक एवं बाह्य ग्रह में विभाजित किया गया है। दो भागों में विभाजित किया है, आंतरिक एवं बाह्य ग्रह। फ्रेंड्स, बाह्य ग्रह को क्षुद्र ग्रह पट्टी भी बांटती है। हम देखेंगे कि आंतरिक ग्रह कौन-कौन से होते हैं। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये आपके आंतरिक ग्रह हैं। फ्रेंड्स, बाह्य ग्रह कौन-कौन से होते हैं? बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। फ्रेंड्स, सौर मंडल के ग्रहों को अगर हम क्रमवार देखें तो सूर्य से दूरी के क्रम में आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। सूर्य से दूरी के क्रम में सबसे पहले है बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। ये आप देख सकते हैं, डायग्राम के थ्रू आपको समझाया गया है। फ्रेंड्स, आकार के अनुसार अगर आपसे पूछा जाता है ग्रह के नाम, आकार के अनुसार हैं बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल और बुध। ये हैं आपके आकार के अनुसार ग्रह के नाम। अब हम देख लेते हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। फ्रेंड्स, पृथ्वी के सबसे नज़दीक ग्रह, सबसे नज़दीक है आपका शुक्र ग्रह। सूर्य अपनी धुरी पर पश्चिम से पूर्व की तरफ घड़ी की विपरीत दिशा में घूर्णन करता है। पृथ्वी और अन्य ग्रह सूरज की परिक्रमा करते हैं, उसी प्रकार सूरज भी आकाश गंगा के केंद्र की परिक्रमा करता है। फ्रेंड्स, शुक्र और अरुण को छोड़कर, शुक्र और अरुण को छोड़कर बाकी सारे ग्रह भी सूर्य की ही भांति पश्चिम से पूर्व की तरफ घड़ी की उल्टी दिशा में घूमते हैं। केवल शुक्र और अरुण ग्रह ही, शुक्र और अरुण ग्रह ही, ये ध्यान रखिएगा आप सभी, शुक्र और अरुण ग्रह ही पूर्व से पश्चिम की तरफ घड़ी की दिशा में घूमते हैं। अब हम जानेंगे सूर्य के बारे में। ये है आपका सन, जिसका व्यास है.
92200 किलोमीटर। फ्रेंड्स, पृथ्वी की तुलना में सूर्य का 110 गुना व्यास अधिक है। कितना है? 110 गुना व्यास अधिक है। फ्रेंड्स, प्रॉक्सिमा सेंचुरी एक तारा है जो कि सूर्य व हमारे सौर मंडल के समीप है। सूर्य में परमाणु संलयन एटॉमिक फ्यूजन के कारण ऊर्जा उत्पन्न होती है। सूर्य में हाइड्रोजन की मात्रा 71% है, हीलियम की 26.5%, कार्बन की 1.5%, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और अदर गैसेस 1% पाई जाती हैं। बाहरी सतह का जो तापमान है अंदर से कम होता है। सूर्य का केंद्रीय भाग क्रोड कहलाता है। क्या कहते हैं? क्रोड कहते हैं। सूर्य की आंतरिक सतह का जो तापमान है 1.5 पॉइंट इंटू टेन की पावर सेवन डिग्री सेल्सियस है तथा सूर्य की बाहरी सतह का तापमान 6000 डिग्री सेल्सियस है। सूर्य की रोशनी को पृथ्वी तक पहुंचने में 8 मिनट 20 सेकंड और कहीं पर लिखा हुआ है 8 मिनट 16 सेकंड का समय लगता है। सूर्य के बाहरी हिस्से को प्रकाश मंडल और अंदर के हिस्से को क्या कहते हैं? क्रोमोस्फीयर कहते हैं, क्रोमोस्फीयर। अब हम देखेंगे फ्रेंड्स बुध ग्रह के बारे में, यानी कि मरकरी। फ्रेंड्स, मरकरी बुध ग्रह सबसे छोटा है और सूर्य के निकटतम ग्रह है। बुध ग्रह सूर्य की पूरी एक परिक्रमा करने में 88 दिन लगाता है और बुध ग्रह का कोई उपग्रह नहीं है। बुध ग्रह का कोई उपग्रह नहीं है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट हम देखेंगे वीनस के बारे में। तो वीनस यानी कि शुक्र ग्रह। शुक्र ग्रह को पृथ्वी की बहन भी कहते हैं। शुक्र सभी ग्रहों में सबसे अधिक गर्म ग्रह है और शुक्र का वायुमंडल कार्बन डाइऑक्साइड से भरा हुआ है जो कि 97% है। शुक्र अपनी धुरी पर पूर्व से पश्चिम की तरफ घड़ी की दिशा में घूमता है। शुक्र सबसे चमकीला ग्रह है, इसलिए इसे सुंदरता की देवी तथा भोर का तारा भी कहा जाता है। नेक्स्ट हम देखेंगे अपनी पृथ्वी यानी कि अर्थ। पृथ्वी को अपने अक्ष पर घूमने के लिए 23.56 घंटे लगते हैं। पृथ्वी अपनी अक्ष पर 23.5 डिग्री झुकी हुई है और इसी झुकाव के कारण ही ऋतु परिवर्तन होता है। इसी झुकाव के कारण क्या होता है फ्रेंड्स? ऋतु परिवर्तन होता है। फ्रेंड्स, पृथ्वी को नीला ग्रह भी कहा जाता है क्योंकि 71% पानी होने के कारण आंतरिक से इसका रंग नीला दिखाई देता है। पृथ्वी का जो केवल एक उपग्रह है और वो है फ्रेंड्स चंद्रमा, जो कि पृथ्वी से करीब 4 लाख किलोमीटर यानी कि 384400 किलोमीटर दूर स्थित है।
नेक्स्ट है फ्रेंड्स आपका मंगल ग्रह। मंगल ग्रह यानी कि मार्स। मंगल में आयरन ऑक्साइड आयरन ऑक्साइड अधिक होने के कारण इसका रंग लाल दिखाई देता है, अतः मंगल को लाल ग्रह भी बोला जाता है। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? लाल ग्रह भी बोला जाता है। मंगल के दो ग्रह हैं, दो उपग्रह हैं। उपग्रह यानी कि फोबोस एवं डीमोस। मंगल ग्रह का आकार पृथ्वी से छोटा है, पृथ्वी से छोटा है। मंगल ग्रह पर निक्स ओलंपिया नामक एक पर्वत है जो कि आकार में माउंट एवरेस्ट से भी तीन गुना अधिक ऊंचा है। नेक्स्ट हम जानेंगे बृहस्पति ग्रह यानी कि जुपिटर के बारे में। फ्रेंड्स, जुपिटर बृहस्पति सभी ग्रहों में सबसे बड़ा ग्रह है और बृहस्पति अपने अक्ष पर घूमने के लिए 10 घंटे का समय लेता है, सभी ग्रहों में सबसे तेज। फ्रेंड्स, बृहस्पति ग्रह के 79 उपग्रह हैं। इन उपग्रहों में से गैनीमेड गैनीमेड सबसे बड़ा उपग्रह है। गैनीमेड ही पूरे सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है, गैनीमेड। नेक्स्ट हम जानेंगे सैटर्न के बारे में। फ्रेंड्स, सैटर्न यानी कि शनि ग्रह सूर्य के से दूरी के अनुसार दूरी दूरी के अनुसार छठे स्थान पर है और शनि ग्रह के आकार के अनुसार ये दूसरे स्थान पर है। शनि चारों ओर से वलय से घिरा हुआ है, जैसे कि आप इस पिक्चर के माध्यम से देख सकते हैं। फ्रेंड्स, शनि के उपग्रहों की संख्या बयासी है, जिनकी संख्या में सबसे बड़ा उपग्रह है टाइटन, सबसे बड़ा है टाइटन। नेक्स्ट हम जानेंगे अरुण ग्रह के बारे में यानी कि यूरेनस। फ्रेंड्स, सूर्य से दूरी के अनुसार अरुण सातवां तथा आकार में तीसरा ग्रह है। अरुण को हरा ग्रह भी कहा जाता है। इसका हरा रंग वायुमंडल में मीथेन गैस होने के कारण है। अरुण ग्रह के कुल 27 उपग्रह हैं। अरुण ग्रह को अपने अक्ष में पूर्व से पश्चिम की तरफ घड़ी की दिशा में घूमता है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट हम देखेंगे वरुण ग्रह यानी कि नेपच्यून। वरुण ग्रह के कुल 14 उपग्रह हैं। कितने? 14। और सूर्य से सबसे अधिक दूर होने के कारण वरुण ग्रह सबसे ठंडा ग्रह है। सूर्य का पूरा एक चक्कर लगाने में वरुण ग्रह को कुल 165 साल का समय लग जाता है। कितना? 165 साल का समय लग जाता है। फ्रेंड्स, कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सौर मंडल में कितने ग्रह हैं? आठ ग्रह हैं, अभी हमने पढ़ा था। और सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति। सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? बुध। सूर्य के पास सबसे पास ग्रह कौन सा है? बुध। और सूर्य से सबसे दूर ग्रह है वरुण। पृथ्वी के सबसे पास ग्रह है शुक्र। चमकीला ग्रह शुक्र को कहते हैं। सबसे गर्म है शुक्र और सबसे ठंडा ग्रह है फ्रेंड्स वरुण। वरुण।
लाल ग्रह जो मंगल जिसे कहते हैं फ्रेंड्स, आयरन ऑक्साइड के कारण वह लाल है। और लाल धब्बा प्रतीत होने का वाला ग्रह भी कौन सा है? शुक्र है। नीला ग्रह है फ्रेंड्स पृथ्वी, हरा ग्रह है ग्रह है कौन सा? अरुण और वरुण। भोर का तारा है शुक्र, शाम का तारा है शुक्र। और सबसे अधिक उपग्रह किस पर हैं? शनि पर, कुल बयासी। और सबसे बड़ा उपग्रह है गैनीमेड, बृहस्पति का है। सबसे छोटा उपग्रह है डीमोस, मंगल ग्रह का है। और सौर मंडल के सबसे नज़दीक तारा है प्रॉक्सिमा सेंचुरी। सबसे चमकीला तारा पूछा जाए तो कौन सा है फ्रेंड्स? साइरस। और अपनी धुरी पर सबसे तेज घूमने वाला ग्रह है बृहस्पति। और अपनी धुरी पर सबसे धीरे घूमने वाला ग्रह है शुक्र। सूरज की सबसे तेज परिक्रमा करने वाला ग्रह है बुध। सूरज की सबसे धीरे परिक्रमा करने वाला ग्रह कौन सा है? वरुण, जो कि एक सौ पैंसठ साल लेता है। अब हम देखेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक शेयर जरूर करें। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक तारा है? कौन सा एक तारा है? पृथ्वी या फिर सूर्य या फिर चंद्रमा या फिर शुक्र। और इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, सूर्य एक तारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाह्य ग्रह या बृहस्पति सदृश ग्रहों की संख्या कितनी है? बाह्य ग्रह की संख्या कितनी है? चार, तीन, पाँच या फिर छह। तो बाह्य ग्रह की संख्या है फ्रेंड्स चार। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौर पृष्ठ पर लगभग कितना तापमान होता है? एक हज़ार डिग्री सेल्सियस, छह हज़ार डिग्री सेल्सियस, छह सौ डिग्री या फिर आठ सौ डिग्री सेल्सियस। तो फ्रेंड्स छह हज़ार डिग्री सेल्सियस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बृहस्पति सदृश ग्रहों में सम्मिलित नहीं है मंगल, वरुण, अरुण या फिर शनि। तो फ्रेंड्स कौन सा शामिल नहीं है? तो आपका इसका राइट आंसर होगा मंगल, मंगल। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य की सतह पर हाइड्रोजन के अलावा दूसरा कौन सा बहुतायत से पाया जाता है? ऑक्सीजन, आर्गन, नियॉन, हीलियम। तो कौन सा पाया जाता है फ्रेंड्स? हीलियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किन दो ग्रहों को छोड़कर शेष सभी ग्रह सूर्य के चारों ओर वामावर्त घूमते हैं? शुक्र और अरुण, अरुण और वरुण, पृथ्वी और शुक्र, बुध और शुक्र। और इसका राइट आंसर होगा शुक्र और अरुण। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य प्रकाश धरती पर पहुंचने में कितना मिनट लेता है? 10 मिनट, 9.4, 7.3, 8.3। और इसका राइट आंसर होगा 8.3, क्योंकि यहां पर यही सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौर मंडल का जन्मदाता किसे कहा जाता है? शनि को, बृहस्पति को, पृथ्वी को या फिर सूर्य को? तो फ्रेंड्स किसे माना जाता है? सौर मंडल का जन्मदाता सूर्य को।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से ग्रहों के चारों ओर घूमने वाला उपग्रह नहीं है? वरुण तथा प्लूटो, मंगल तथा बुध, बुध तथा शुक्र, मंगल तथा शुक्र। और इसका राइट आंसर होगा बुध तथा शुक्र। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, सूर्य के सबसे पास कौन सा ग्रह है? मंगल, शुक्र, बृहस्पति या फिर बुध? सभी फ्रेंड्स इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं और लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.